नमस्कार दोस्तों मैं निमेज जोसी फिर से एक बार आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों कल की वीडियो आप सभी ने देखी रहेगी डिसेंबर की ओफर्स आ चुकी है और उन सारी ओफरों में एक ओफर एस्ट्रा पीवी वाली भी थी और बहुत लोगों ने वीडियो के कमेंड में भी पड़ा रहेगा बहुत सारे कंफ्यूजन है उसमें कुछ एक या दो कंडिशन ऐसी है कि जिनके काफी सारे लोगों को मन में डाउट है कंफ्यूजन है के सर यह कैसे होगा यहां पर कुछ ऐसे बता रहा है यहां पर कुछ ऐसे लिखा है तो आज सारे कंफ्यूजन दूर कर दूँगा कूग कल ओफर वाली वीडियो थी तो इतना डिटेल में बात नहीं हुआ था तो आज यह 100 PV जो एस्ट्रा है सिर्फ और सिर्फ उसी के उपर बात करेंगे सारे टेंसन कंडिशन का डिटेल में में बता दूँगा तो बिल्कुल भी वीडियो स्कीप ना करिएगा एक भी पॉइंट मिस ना करिएगा ताकि आपकी कोई भी गलती यह ओफर लेने के चलते गलती से भी आप गलती ना कर सको ठीक है तो चली एक एक कंडिशन के उपर हम डिस्क्रिशन कर लेगे थोड़ा थोड़ा देखे सबस आसान भासा में समझाओ तो यह ओफर सिर्फ और सिर्फ जो आदमी नया जुड़ा है और उसका जब फर्स्ट इनवाइस होगा उसके लिए है लेकिन मान के चलिए कि कोई बंदा आपके साथ प्रिवियस मन मतलब के नवेंबर में जुड़ा है और अभी तक उन्होंने कोई भी पर्चेसिंग नहीं किये तो वो आदमी भी यह ओफर का बेनिफिट ले सकता है अब यह मत लिखिएगा के सर उसकी आईडी रेड है तो यह देखो आईडी रेड होने के बहुत सारे प्रकार होते कि मान लिजेगे वो गए महीने जुड़ा है और पांच यह दस पीवी क करेगा वो भी हंड्रेट पीवी का तो उसको यह ओफर का बेनिफिट मिलेगा तो यह डाउट आप पहले क्लियर कर लिजे के रेड आईडी नहीं जीरो पीवी वाली आईडी यह ओफर का बेनिफिट ले सकेगी ठीक है दूसरा तो अवेल दीज ऑफर अ मिनिमम पर्चेस ओ हंड्रेट पीवी एंड अबाव इस मेंडेटरी ओना सिंगल इन्वाइज क्लबिंग ओफ इन्वाइज इस नॉट अलाउड तो यह भी एक ध्यान में रख लिजे कि जब भी आप इन्वाइसिंग करोगे तो वह सिंगल इन्वाइस में हंड्रेट पीवी होने चाहिए आप पचास-पचास पीवी के दो इन्वाइस बनाए तो नहीं वैलिड माना जाएगा मलब जो भी इन्वाइस होगा वो सिंगल इन्वाइस होना चाहिए 100 पीवी का टुकडा इसमें अलाउड नहीं है मलब पार्ट इन्वाइस आप यहां नहीं कर सकते हो अगर आपको एस्ट् नेचरल प्रोड़क्ट वर्थ 100 पीवी एंड अबाउड देखिए ओफर में यह इन्वाइस में सिर्फ और सिर्फ वापस में दो रहा रहा हूं सिर्फ हेल्थ केर और एस्षोर नेचरल के प्रोड़क्ट ही लेने हैं और भी कोई प्रोड़क्ट अगर 100 पीवी में आपने एड किया है तो आपके 100 पीवी एस्ट्रा नहीं मिलेगे आपको यह दो कैटेगीरी के ही प्रोड़क्ट लेने हैं इसमें ही बहुत सारे कंफ्यूजन था चलिए आगे भी में वह पॉइंट के उपर आऊंगा लेकिन फिलाल यह पॉइंट का मतलब आप समझ लिजे कि आप आपको हेल्थ केर या तो एस्ट और नेचरल के ही प्रोड़क्ट लेने पूरे 100 पीवी के तब ही आपको एस्ट्रा 100 पीवी मिलेगे चौथा पॉइंट क्या है जीस ओफर केंड बी क्लब विट द एग्जिस्टिंग जॉइनिंग स्कीम मलब जो हमारा फर्स्ट इन्वाइ इसमें आप ले सकते हो और साथ में आपको यह एस्ट्रा पीवी भी मिल जाएगे अगर आपने हेल्थ केर और एस्ट्रा नेचरल के प्रोड़क्ट ली है तो चौथा फॉर एलो भी एक्चुल 5625 पीवी विल बी कंसीड़र दीगे यह भी ज़रा ध्यान दे दिजे मान के च सिधे डबल हो जाएगे मतलब 4700 से में सिधा 5700 पीवी पर पहुंच जाएगा वो ले तो मतलब 5625 पीवी क्रॉस हो जाएगा तो दोस्तों वह कंसीडर नहीं किया जाएगा अगर एलो भी लेना है तो एक्चुल 5625 पीवी होने चाहिए मतलब 4700 के बाद आपने 500 पीवी किये है तो पीवी तो डबल हो जाएगे बट वह एलो भी में काउंट नहीं हो गए एलो मतलब उसमें सिर्फ 5200 पीवी ही माना जाएगा 5700 पीवी नहीं काउंट हो गए तो यह भी एक ज्यान रख लीजेगा एलो भी लेनी है तो वह लेका एक्चुल 5625 पीवी होना चाहिए डब हो जाएगा बट स्कीम फंड जो भी आपको मिलेगा वह आपको एक्चुल पीवी जो हुए उसके उपर मिलेगा फास्ट एट परसंट लेवल कैन बी डन प्रोड़क्ट वाउचर विल नॉट बी गीवन ठीक है मतलब फास्ट अगर किसी को आपके नीचे अगर दो जन को आ 200 पीवी पर जो 5% मिलना था उसके जगा पर 8% का मिलेगा तो आपको फास्ट आट माना जाएगा बट जो ऑफर के चलते जो साड़े 700 का वाउचर है वो नहीं मिलेगा इसके अंदर उसके बाद क्या है इस्ट्रा पीवी विल बी फोर लेवल्स उनली आपका लेवल के लिए एस्ट्रा पीवी जरूर से माना जाएगा बट कमिशन के लिए नहीं माना जाएगा मनलब कमिशन आपको एक्चुल पीवी मनलब मान लीजे का आप 800 पीवी पर हो और आपको मंधेंड में आपने किसी को एक को जोईनिंग करवा लिया है 100 पीवी से तो उसका एक्जट डब पीवी पर मिलेगा ना के 2000 पीवी पर समझ रहे हो मनलब आपको लेवल मेंटेन करने के लिए पीवी जरूर से काउंट होगा बट कमिशन आपको एक्चुल पीवी पर मिलेगा उसके बाद क्या है इस ओफर इस वैलिट फॉम सेकंड डिसेंबर अंटिल डिसेंबर 2020 बिजने यह ओफर पूरे महीने चलने वाला है ऐसा नहीं के एक से 12 तारीक में लोगों को या 15 तारीक तक लोगों को जोइन करवाना है आप कभी भी लोगों को जोइन करवा सकते हो पूरे महीने में अगर इस तरीके से उन्होंने 100 पीवी किया है तो आपको इसका एस्ट्रा पीवी अब आप बोलोगे के सर इसी में confusion है आप बता रहे हो के healthcare के product लेने और asure natural के लेने और यहां पर तो लिखा है के this offer is valid on products of all categories तो दोस्तों ऐसा नहीं है जैसे यह आया था मैं खुद भी कल के वीडियो में confused हो गया था और यहां पर मैं खुद भी mute हो गया था और में भी सही धं उसके बाद आदे गंटे के बाद यह एक देखो अभी आप screen में देख रहे हो यह नया भी poster आ गया था जो official vestige वालों ने किया था publish इसमें से वो second point निकाल दिया है तो by mistake कल वो point वहां पर add कर दिया गया था कि all categories पे मिलेगा तो ऐसा नहीं है आपको सिरफ healthcare और asure natural के product से ही 100 PV करने तो वो point वहां से निकाल दिया गया है तो यह confusion दूर कर दिजिए और last वाला जो point है extra PV will not be consider for consistency offer only actual PV will consider for consistency offer तो इसके लिए तो मैंने कल के वीडियो में भी बताया था कि 100 PV से कोई joining करता है asure natural या healthcare के product से तो आप बोलोगे कि 100 के 200 हो गए double PV से तो दो consistency मानी जाएगी नही consistency एक ही मानी जाएगी जो उसके actual PV है ठीक है तो यह सारे होगे अब बात आती है मुद्देगी के बहुत जन्ने यह भी comment किया था के sir तो फिर यह हम promote कई से करेगे तो देखे इसके लिए कुछ हम work कर रहे है मैं और मिताली जी कि इसमें दो kit possibilities है एक तो skin care की और एक hair care की जिस सर हम कौन से कौन से product इसमें प्रमोट कर सकते जो आसानी से लोग ले भी ले और 100 PV कर सके तो मुझे जरुद से इसमें comment करिये yes we want to know the kit आपको kit के बारे में जानना है बस वैसे भी link लिए तू भी चलेगा तो हम जरूर से उसके उपर भी एक video बना के upload कर देगे तो बस यह सा and I thank you very much wish you well